मेरा नाम मुकुंदव है, मैं रुजगार हूँ, आपने बोला है कि जो इस्लाम कबूल करता है उसके अजारों गुना माप हो जाता है, मगर मेरे हिसाब से सबका मालिक एक है, और एक मालिक हो जाता है इस अज़े व्यूदी पर हम एक से लिख करा है, जो जबस वीडियों एक हिंदू पंडिक ने दाक्टर नाक से सवाल किया कि अल्ला के बारे में कि एक मलब डो नजर से क्यों डेखता है, मुस्लिम को जंदर में डालीगा और नौन मुस्लिम को जो काफिर उपको जाना में डा क्यूं जाएंगे, मुस्लिम ही जन्नत में क्यों जाएंगे? तो इसके बारे में जाक्र नाकिन क्या क्या एक बूल देखक़ाने की रिखाते हैं, जो आपडिया अप्टर जाक्र ना सबने जबर हमें, च्छली वीडियों को शुरू कते हैं, मगर उसे अपने चैनल को पहली कि हिंडी पंडिक ने क्या सहल किया और फिर डाप्टर जाकिल क्या जाओ तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं मेरा नाम मुकुंदव है है मेरोजगारू आपने बोला है कि जो इस्लाम कबूल करता है उसके अजारों गुना माप हो जाता है मगर मेरे हिसाब से सबका मालिक एक है और एक मालिक होते हैं किसको ये नज़र से देखता है और किसको वो नज़र से देखता है हिंदों को माफ नहीं करेगा और जो इसलाफ धर्म सज़कार करता है उसको माफ कर देगा एक कौन से उपर वाले का कानून है जो मेरी समझ में नहीं आ रहा है बहुत अच्छा सवाल मालिक एक तो सारे इंसानों के लिए अदल भी एक होता है बहुत अच्छा सवाल बहुत एहम सवाल भाई का सवाल है कि ये किदर का मुसल्मानों को माफ करता है हिंदू को नहीं माफ करता है मैंने अब से कहा कि जो इनसान नाम का मुसल्मान है उसका नाम मौम्मद अब्दूल्ला जाकिर है तो वो काफी नहीं जन्नत में जाने के लिए मुस्लिम का मतलब वो इनसान जो अमन हासिल करता है अपने खोईश अपने मर्जी से खुदा के एकामात पे अमर करने के बाद जो इनसान अपने मालिक के एकामात पे अमर करता है वो सच्चा इनसाने वो नाम का क्या है उसका मैं कोई लिना देना ने यहां मैं कह रहा हूँ कि जो इनसान अल्ला के इलावा किसी के साथ शिर कर रहा था आज शिर करना छोड़ दिया आज उसके गुना माफ होंगे चाहे कोई भी हो आप भी आप भी अगर कहते कि मैं शिर्कन ना छोड़ दूँगा अल्ला के इलावा किसी और की अबादत नहीं करूँगा जो हिंदू मदभ के किताब में लिखा है और मैं मानूँगा आखरी पैगंबर मुम्म्मस अल्लाव सल्म में चाहे आप इसाई है चाहे आप हिंदू है चाहे आप यहुदी है आज आप अगर अपने मालिक का कहना मानेंगे तो आपका मालिक आपको माफ करेंगा लेकिन अगर आप कहेंगे मेरा मालिक एक लेकिन मालिक का कहना नहीं मानेंगे तो मालिक कैसा माफ करेंगा मिसल के तोर पे लेकिन examination में जो teacher पूरे साल बर सिखाता है, जो तालिब इल्म वो teacher के सिखाय वो मुताबिक examination paper में लिखता है, वो पास हो जाएगा, जो तालिब इल्म तीचर जो सिखाता है, उसके खिलाफ काम करता है, तो teacher क्या उसको पास करेंगा? चाहिए वो हिंदू, मुस्लिम हो, इसाई हो, जो teacher सिखाता है, उसके उपर वो तालिब इल्म उसके मताबिक इम्तियान देता है, वो पास होगा, आपका मालिक, हमारा मालिक एक है, सारी किताबों में लिखा है, हिंदू मजब की किताब में, यहुद मजब की किताब में, इस् किसी की अबादत नहीं करना चाहिए कल मैंने फरमाया था कि उस खुदा की कोई प्रतिमा नहीं कोई अक्स नहीं कोई फोटोग्राफ नहीं कोई पिच्छर नहीं कोई बुत नहीं कोई मुर्ती नहीं फिर अगर आप मुर्ती देंगे तो आप मालिक का कहना नहीं मानें तो अगर आप मालिक का कहना मानेंगे तो आपके गुना माफ हो जाएंगे तो यह अर्बी में कह रहा हूँ कि मुस्लिम तो लोग को यह लफ से नफरत है अगर नफरत है तो मैं मुस्लिम लफ को निकालता हूँ जो भी इनसान अपने मालिक का कहना मानता है उसे अर्बी में कहते ह मुस्लिम लेकिन आपको मुस्लिम शब से नफरत है मुस्लिम शब को निकाल दो मैं यह कहूँगा जो खुदा के एकामात पे अमल करता है खुदा के कलमात पे अमल करता है यह मानता है कि खुदा एक है उसके इलावा किसी की पूजा नहीं करना चाहिए वो इनसान के गुना व और हां कि ने मांटे आप मांते बुद्परस्ति गलत है आप मांते कर मुर्ती पूजा गलत है आप मांते के आखरी पयगमबर मंबस ने नहीं मांते जैसे सीव संकर को पैगंबर बोलते है या सिव बाबा को फरीश्टे ऐसे आते गए आप मेरे 15 तारिकी तक्रीर सुनी मेरे लाइय करे है के आखरी पैगंबर आने वाले वाले हैं उस आखरी पैगंबर का नाम मुहमस लाइय विबूर ग्रानए सब्सक्राइब में निखाए आप कुण्टब सुक्ता पढ़िए अथरवावेद में लिखा है किताब नंबब 20 हिम नंबर 127 श्लोका नंबर 1-14 में लिखा है महमस्तालासलम के बारे में आप पढ़िए अथरवावेद किताब नमबर 20, अधिया नमबर 21, श्लोका नमबर 6, और 7 में मुहम्मद स.A.L. का जिकर है, साम वेद में अहमद जैसा, साम वेद उत्तर चिक, मंत्रा नमबर 1500 लिखा है, यजवेद में अधिया नमबर 31, श्लोका नमबर 18 में, आप पढ़ेंगे, रिगवेद, किताब नमब आधिया नमबर 6, वर्स नमबर 10 में, आप अगर पढ़ेंगे, अधर वावेद, किताब नमबर 8, अधिया नमबर 5, श्लोका नमबर 16 में, मुहम्मद स.A.L. के बाले में अहमद लिखा है, अधर वावेद, किताब नमबर 20, हिम नमबर 12, वर्स नमबर 14 में, कई जगा लिख इसका अर्भी में तर्जुमा होता है, मुहम्मद स.A.L. का नाम से जिकर है, हिंदू मजब की कई किताब में, रिगवेद, किताब नमबर 1, हिम नमबर 13, वर्स नमबर 3, रिगवेद, किताब नमबर 1, हिम नमबर 18, वर्स नमबर 9, रिगवेद, बुक नमबर 1, हिम नमबर 106, verse number 4 Rig Ved, book number 1 Hymn number 142 Verse number 3, Rig Ved, book number 2 Hymn number 3, verse number 2 Rig Ved, book number 5 Hymn number 5, verse number 2 Rig Ved, book number 7, Hymn number 2 Verse number 2, Rig Ved, book number 10 Hymn number 14 Verse number 3, Rig Ved, book number 10 Hymn number 182 Verse number 2, Yajur Veyh chapter number 20 Verse number 55, Yajur Veyh chapter number 20 Verse 37, Yajur Veyh chapter number 20 verse 57 यजुरुए chapter 21 verse number 31 मैं सिर्फ हवाले दे सकता हूँ आपके किताबों में से सिर्फ घंटों तक जिसमें लिखा है मम्मस अल्लावसलम आखरी पैगंबर है आज वो इसलाम कबूल कर रहे हैं उनको ये समझाओ कि इसलाम धर्म क्या है उनको वो समझ में मेरे भी समझ में नहीं आ रहा ते इसलाम बोलते हैं किसको है आपने कहा कि जो लोग इसलाम कबूल कर रहे हैं उन्हें समझाओ इसलाम धर्म क्या है आप नहीं समझे वो लोग समझें इसलिए तो इसलाम कबूल करेंगे आप भी समझेंगे तो आप भी कबूल करेंगे ये दस रोजा कॉन्फिंज जो था हमारा मकसद था बताने के लिए सारे इनसानों को इसलाम क्या है ये मीडिया जो इसलाम को पेश कर रही है ये तोड़ मुडोर के पेश कर रही हमारा मकसद ही था बताने के लिए सारे इनसानों को इसलाम क्या है अगर आप इसलाम को नहीं अब तक जाने तो बेशक कबूल मत करो जब भी पहचान लेंगे इसलाम को तो इन्शालला आप भी शादत देंगे मेरी दुआ या ला सुबानाओ ताला से उस मालिक से कि आपको उदाद दे कि आप ये माने कि अल्ला है कि अल्ला के अलावा कोई माबूद नहीं मेरी डिवीडी दे मम्मा सुबानाओ का जिकर मुक्तलिब मजभी किताबों में उसमें सारे हवाले है और एक खुसद दक्रीर है मम्मा सुबानाओ का जिकर हिंदू मजभी किताब में सिर्फ हिंदू मजभ में आप उसको देखो और इन्शालला आप इस बात को तस्लिम करेंगे आज नहीं तो कल क्या लाइक है उसके इलावा कोई माबूद नहीं और मुम्मत स्लिमा अखरी परिगंबर है तो आपको कैसे लगी अच्छी लगी ही तो लाइक करें और कमेंट करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल पर बेल आइकन को प्रेस करें फेजुक पर देख रहे हैं तो पेज को फोलो करें फिर मिलते हैं नए शुटियू में